कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों, my dear subscribers, my friends, my viewers. देखिए आज मैं आपको क्या दिखाने वाला हूँ। देखिए, a big thanks, a big thanks, a big thanks to whom for 100th video by Pankaj Bakshi Physics Indore. ये मेरा 100th video है और इसके लिए मैं आप सबको धन्यवाद अपने दिल की गहराइयों से देना चाहता हूँ। सबसे ज़्यादा धन्यवाद मैं देना चाहता हूँ मेरे उन स्टूडेंट्स को जिनके कारण मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट किया, जो एक सरदार थे हमारे प्यारा स्टूडेंट हर नाम, जिसको मैं हरपाल कहता था, अभी वो कनाडा में है। Then my dear students Anushka छोटी डॉक्टर, मर्लिन, मैरीन, ये सब ब्लैक बोर्ड पर पूरा अच्छी राइटिंग में लिखती थी और मैं प्रैक्टिकल्स को डिस्क्राइब करता था। प्रज्वल, आशीष, विक्टर, उत्कर्ष, और भी बहुत सारे बच्चे हैं, मुझे नाम अभी याद नहीं आ रहे, अनुभव, ऐसे बहुत ही सारे बच्चे हैं जिन्होंने मेरा साथ दिया और आज मैं अपना 100th video बना रहा हूँ। मैं अपने स्कूल के प्रिंसिपल फादर पायस को, मैनेजमेंट को, अपने फ्रेंड्स को, सहगल सर को जिन्होंने मेरे वीडियोस के इंट्रो बनाए, Vinod sir, Victor sir, Yogi sir, D K sir, Kapil sir, सभी को मैं अपना thank you, धन्यवाद देना चाहता हूँ। रीना मैडम, इन सब ने मुझे हमेशा प्रोत्साहित किया। बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने मुझे हतोत्साहित किया कि अरे ऐसे वीडियोस तो ढेर सारे चैनल्स पर हैं, बनाने से कोई फ़ायदा नहीं। पर मैं फिर भी लगा रहा क्योंकि मुझे बच्चों का प्यार था। बच्चों ने कहा कि सर आप ये प्रैक्टिकल्स के वीडियो बनाइए तो हम एग्ज़ाम टाइम में इन प्रैक्टिकल्स के वीडियो को देख पाएंगे। और फिर बाद में मैंने उन्हीं के कारण थ्योरी के वीडियोस भी बनाए और आज आप देख सकते हैं कि मेरा 100वां वीडियो है। इसमें मैं न केवल अपने स्कूल के बच्चों को, प्रिंसिपल को, मैं अपनी माँ को, श्रीमती शशि बख्शी को, और मैं अपनी पत्नी, मेरी wife Deepa Sharma Bakshi, she is lecturer in government Kasturba higher secondary school for paramedical and she is teaching MLT medical laboratory technology. उसको मैं बहुत धन्यवाद दूंगा, उसको समर्पित करूंगा आज का वीडियो, और अपने सारे पुराने साथियों को, मित्रों को, अपने बच्चों को, क्योंकि मेरी वाइफ ने मेरा सहयोग किया और हमेशा मुझे वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहित किया, जगह प्रदान की। तो आज ये मैंने आपके 2 या 3 मिनट, 4 मिनट जो लिए हैं वो इसलिए, और ऐसे ही आप अपना प्यार मुझे प्रदान करते रहिए। और मेरे साथ मेरा प्यारा दोस्त भी आप देख रहे हैं, this is Goku.
सुपर सेन गोकू कामेयामा, कामेयामया। देखिए कितने खूबसूरत बाल है इसके, ड्रेस देखिए इसकी, हाँ हाँ हाँ। तो आज ये भी हमारे साथ बैठकर हमें इस वीडियो को, हंड्रेड वीडियो को एंजॉय करने वाला है। तो मैं सभी को, सभी मेरे बच्चे जिनका नाम मैंने नहीं भी लिया है, जिन्होंने मेरा सहयोग किया है, मुझे नाम बहुत सारे याद नहीं आए हैं अभी भी, जैसे देव पटेल का नाम अभी अभी याद आ गया, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं हमारे साथ, राशि है और भी बच्चियां हैं, ठीक है। तो today again I am going to discuss with you magnetism, and previously we have discussed magnetic effect of current. It means when current flows through a conductor or in solenoid or in a circuit, then we get magnetic field. आज हम जानते हैं कि there is a no distinction between electricity and magnetism, because moving charges, moving a current produces magnetism and magnetism also produces electricity. वो बाद में आपने देखा होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में। तो हम ओरिजिन ऑफ magnetism आज जानेंगे, that is magnetism and matter. So what is magnetism मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअली इन 600 बीसी की बात है, ये कब की बात है? In around 600 BC the Thales of Miletus, Thales of Miletus, M I L E T U S, आप इसको कोई और भी प्रोनाउंस कर सकते हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। In 600 BC around the Thales of Miletus, he finds that, क्या पता लगा उन्हें? He finds that they there is an attractive property in ore of iron, and that ore of iron they found in Magnesia in Asia Minor in Greece. कहाँ मिला उनको? ग्रीस में, एशिया माइनर में एक डिस्ट्रिक्ट है, कौन सी? मैग्नीशिया, वहां पर एक ओर मिला, iron ore, and the name of the ore was magnetite. Formula आपको याद होगा, F E three O four. It has a property to attract the small bits of iron. ये आयरन फीलिंग्स को, आयरन को अट्रैक्ट कर लेता था। तो फिर इन्होंने पता लगाया कि यही magnetism है। It means the phenomena of the phenomena of attracting small bits of iron, cobalt, nickel, etcetera is known as magnetism. And this Fe3O4 magnetite is our natural magnet. After that, Chinese also reveals the property, special directive property of magnet. उन्होंने देखा कि when a magnet and artificial, sorry, natural magnet, ये आर्टिफिशियल नहीं है, अगर मैंने आर्टिफिशियल कह दिया हो तो गलत है, it is a natural magnet. कैसा मैग्नेट है ये? Natural magnet. कई बार गलती से कुछ गलत बातें मुंह से निकल जाती हैं, फिर से बता देता हूँ। Fe3O4 is natural magnet, it is a natural magnet and Chinese they found the properties of natural magnets कि when a magnet is suspended, freely suspended, then it always comes to rest in north-south direction, and that is directive property of magnet. इसीलिए इसको लीडिंग स्टोन और लोड स्टोन और किसिंग स्टोन भी कहा जाता है, क्योंकि ये नॉर्थ साउथ को किस करता है। So Chinese, they found this property and then that property was used in and still now it is using in navigation. जब शिप जाते हैं पानी में तो उनको पता ही नहीं लगता, इतना पानी होता है हर तरफ। अभी बाढ़ आती है तो आप देखते हैं तो समुद्र में कितना पानी होगा, तो how to find the direction with the help of this magnet. तो मैग्नेट छोटा सा लेते हैं, छोटा सा ऐसे मैग्नेट लेते हैं और उस मैग्नेट में हम क्या करते हैं, एक पॉइंटर लगा देते हैं। एंड दिस पॉइंटर एक स्केल पे होती है जहाँ पूरे डायरेक्शन बना दिए जाते हैं। ये देखिए नॉर्थ साउथ डायरेक्शन और ये बाकी का दूसरा डायरेक्शन। जैसे साउथ है तो ये कौन सा हो गया, वेस्ट और ईस्ट। ऐसे ढेर सारे डायरेक्शन बनते होते हैं। This is known as compass needle. So compass needle gives us direction, but the natural magnets they are irregular and their property, attractive property is very less, बहुत कम होती है। और हमें एप्लीकेशंस के लिए we know we want a strong magnet, तो फिर हमने आर्टिफिशियल मैग्नेट बनाए with the help of iron and steel. तो आज हम थोड़ा सा मैग्नेट के बारे में पढ़ेंगे। Generally whatever magnet you are watching in your laboratory और everywhere, that is a small bar magnet. ऐसा बार मैग्नेट होता है, ऐसा ये कॉमन मैग्नेट है वेरी। तो बार मैग्नेट की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं और बार मैग्नेट क्या होता है ये मैं आपको आज बताता हूँ। गोकू जी आपको ठीक समझ में आ रहा है? हाँ आ रहा है गोकू को अभी तो। So look here, this is a bar magnet. So यहाँ पर मैं कुछ करूंगा अभी। This is A B, A B is a bar magnet and the length between A B from A to B is known as LG and LG is known as geometrical length.
So geometrical length is the length of a bar magnet between its two ends. But we have seen that the maximum or most of the property of a magnet is not at the ends. It is just close to the ends, near the ends, the point near the ends, and these ends are known as poles. यहाँ पर सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी अट्रैक्टिव होती है, एंड पे नहीं होती, थोड़ा अंदर। और इसको हम कह देते हैं, इसको मैंने एस कह दिया, इसको कह दिया एन कह दिया, या इसको एन या इसको एस, एक ही बात है, north pole and south pole. तो पोल्स क्या हो गए? Poles are the points near the ends of the magnet where magnetic strength is maximum. है ना बढ़िया प्रॉपर्टी, फिर से बताता हूँ। Poles are the points near the ends of the magnet where magnetic field strength or magnetic strength of magnet is maximum. ठीक है, like poles they attract each other, unlike poles, sorry, like poles they repel each other and unlike poles attract each other. आज थोड़ा उल्टा हो रहा है, 100 वीडियो है ना, थोड़ा खुशी हो रही है मुझे। खैर एक चीज बताना और भूल गया आपको, पोल्स जब आ जाते हैं then we find a distance between two poles and the distance between two pole is Lm and this is known as magnetic length. इसे हम लोग क्या कहते हैं, देखिए आप, magnetic length. And magnetic length is generally six upon seventh of geometrical length. बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं हुआ, सिक्स अपॉन सेवन बहुत कम होता है। कई जगह आपको फाइव अपॉन सिक्स भी मिलेगा, वो ठीक है, थोड़ा सा ही फर्क है। Okay, now there are some special properties of magnet. Number one, when it is suspended, it comes to rest where? In north-south direction. Number two, the magnetic field lines, they start from north and then comes to south. ये भी अभी बताऊंगा ये क्या होता है और ये क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, है ना, नॉर्थ से साउथ, और अंदर ये जाती है साउथ से north. It has two poles, it has two poles. So जिसके भी दो पोल होते हैं उसमें डायपोल मोमेंट आ जाता है। So it has also a dipole moment and that dipole moment is known as magnetic dipole moment.
इसे हम लोग स्मॉल एम बुक में दिया रहता है, मैं इसको कैपिटल एम लेता हूँ। और इसका फार्मूला देखिए क्या होगा, M equal to small m into two L. आप कहोगे टू एल क्या है? Two L is effective length, it is effective length और मैग्नेटिक लेंथ। ज्योमेट्रिकल लेंथ नहीं लेते हम, we are always considering effective length और magnetic length. So magnetic dipole moment is the equal to the product of magnitude of pole strength. क्या है ये बच्चों? This is pole strength into length of magnet और इफेक्टिव लेंथ और मैग्नेटिक लेंथ, इनमें से कुछ भी आप ले सकते हो। And length is a vector, so magnetic dipole moment is also a vector quantity. तो आपको एम पता लग गया कि हर पोल की एक स्ट्रेंथ होती है। Every pole has some strength and that strength is known as pole strength, which is given by M. And इसकी यूनिट क्या होती है वो भी बताता हूँ आपको। देखिए इसकी यूनिट होती है एम्पियर मीटर और लेंथ की मीटर होती है, तो इसे कहते हैं एम्पियर मीटर स्क्वायर या जूल पर टेस्ला भी कहते हैं इसको, जूल्स पर टेस्ला। एक्चुअली ये मुझे याद नहीं है पोल स्ट्रेंथ की यूनिट, पर मैं इसको एक तरीके से याद करता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि there is one more formula for magnetic dipole moment. आपको अभी बताता हूँ। देखो वो होता है M equal to N I A. ये डायपोल ये किसी current कैरिंग लूप का होता है, तो एन की तो कोई यूनिट होगी नहीं, आई की यूनिट एम्पियर होती है और एरिया की मीटर स्क्वायर, तो मेरे को ये याद हो गई। तो I know that magnetic dipole moment is ampere metre square और ये मीटर है, मतलब ये एम्पियर मीटर हो गया। <laughs> है ना बढ़िया चीज। So a magnet has two poles, it means it is a dipole and every dipole possesses dipole moment. और यही देखो, आप देखो तो डिफरेंस आ गया इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। Electric field is due to an isolated charge, but magnetic field is not due to isolated charge, it is due to dipole. उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड एक चार्ज की वजह से है जिसकी यूनिट कूलम है और वो स्केलर है, और जबकि magnetic dipole moment वेक्टर है। ये कितना बड़ा डिफरेंस है दोनों के बीच में। और एक बहुत बड़ा डिफरेंस आपको और बताने वाला हूँ मैं, और उसको बताने के लिए आप एक चीज़ और आप अच्छी तरह जानते होंगे कि earth is also behaves as a huge magnet. बहुत बड़ा मैग्नेट है अर्थ हमारा।
और उसी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी की आपने कभी एक चीज़ नोटिस की है कि कबूतर पहले लेटर पहुंचाते थे इधर से उधर संदेश, तो वो कैसे एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं? एक्चुअली जो चोंच होती है कबूतर की, पीजन की, the beak, it is made up of magnetic material. So they always moves in the direction of resultant magnetic field and so they know very well कहाँ से आए थे और कहाँ जाना है। आपने देखा होगा साइबेरियन पक्षी और बहुत सारे पक्षी छः महीने के बाद या किसी स्पेशल सीजन में हजारों किलोमीटर दूर से भारत में आते हैं या कहीं जाते हैं, फिर अपनी जगह वापस चले जाते हैं। जबकि आपको या मुझे किसी अनजान शहर की किसी गली में छोड़ दिया जाए तो हम भटक जाएँगे, लेकिन वो नहीं भटकते, बिकॉज उनके पास मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है। And now they have two magnetic field, one is due to their beak and second is due to earth, and so they move in the resultant direction and then they always reach to their specified place. Oh, so intelligent they are. हम इंसान होके भी ये चीज़ नहीं पता लगा पाए। देखिए, तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आपको मैंने बताई, magnetic dipole मोमेंट बताया। Now you know very well कि when two poles are there, there is attraction between them. तो हमारा दोस्त दौड़ा दौड़ा आता है, कौन? अरे कूलम्स। कूलम्स ने आके बोला the force between is K Q one Q two नहीं, M one M two upon R square. इसकी पोल स्ट्रेंथ एम वन, इसकी एम टू, और के यहाँ पर होता है mu naught upon four pi M one M two upon R square in vacuum air और फ्री स्पेस। म्यू नॉट आपको याद है ना, एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी, इसको याद करने का तरीका मैं आपको बता चुका हूँ और फिर बताऊँगा बाद में। And it is equal to 10 to the power minus 7. So this is the force between the two poles. And repulsion is the surest proof of magnetism. अगर आपके पास एक ये मैग्नेट है और एक ये आयरन का पीस है, वो सेम है, अब आपको पता लगाना है कि इनमें से कौन आयरन है और कौन मैग्नेट, तो आप देखोगे तो ये तो दोनों बार बार ही चिपकेंगे कैसे भी। तो what we have to do, we have to take another magnet. ये नॉर्थ है और ये नॉर्थ है, तो देखो मैं साउथ लाया तो ये चिपक गया, ये भी चिपक गया। अब मैं उल्टा करके लाया तो ये चिपक गया, लेकिन ये रिपल हो गया because this is a magnet. तो ये पता लग गया this is a magnet and this is an iron piece. It means attraction से नहीं पता लगा, पता कैसे लगता है? रिपल्शन से। I think you are getting my point. Now you know very well कि when we are discussing any anything then we need magnetic field lines, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन चाहिए। So same definition, same properties आती हैं जैसी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की होती हैं। तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं पहले। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, So this is a path, this is a path straight or curved, this is a path straight or curved over which if we draw a tangent then we get the direction of magnetic field, right? तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। या the path along which a compass needle aligned, हम एक कंपास नीडल ले लेंगे वो जो चा-, चाइना वालों ने बनाई थी, पर हम चाइना का नाम नहीं ले रहे उसमें, है ना, अभी हम चाइना की चीज़ें इस्तेमाल नहीं करना चाहते। सो फिर से, it is a path straight और curved along which a compass needle moves is known as magnetic field lines. कैसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनी मैं बताता हूँ आपको। कंपास नीडल आपने ले ली and here you have a magnet, south and here north and here you are keeping a compass needle. तो साउथ इधर आके चिपक जाएगा और नॉर्थ इधर हो जाएगा, हो जाएगा। फिर आपने यहाँ रख दी तो फिर ऐसे ही हो जाएगा। तो ये जैसे घूम के इधर चली जाएगी, अब इधर नॉर्थ आ जाएगा। And so this is the direction of magnetic field lines, right. तो ये पाथ स्ट्रेट भी हो सकता है और कर्व भी। For uniform magnetic field it is straight. Now I am going to give you the properties of magnetic field line. And the first property पता लगी गई आपको, खुद ही बता दोगे आप क्या। The magnetic field lines, they originate from north pole and terminates into south pole. नहीं से सही, नहीं से कहा जाती है ये, ये नहीं से सही जाती है। They originate from north pole and terminates into south pole and inside the magnet they move from south to north. ये प्रॉपर्टी इसको इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से अलग कर देती है। It means magnetic field lines are continuous curve. Magnetic field lines are continuous curve. ये पूछा जाता है बच्चों एग्जाम में, because outside the magnet they start from north and terminates into south, and inside the magnet they move from south to north, so they form a closed loop. क्या बनाया इन्होंने? Closed loop. While in electric field lines there is no closed loop. Electric field lines move from positive to negative charge, लेकिन फिर negative से positive नहीं आती। और मान लो सिर्फ positive ही चार्ज है तो it gives out electric field line और वो टर्मिनेट कहाँ जाके होगी? इन्फिनिटी पे जाके। तो क्लोज्ड कहाँ हो रहा है? नहीं हो रहा ना, सही कहा ना मैंने। Then number 2, if we draw a tangent at any point, it will give the direction of magnetic field at that point. तो हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इसीलिए बनाई है कि हमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन मिल जाए। किसकी डायरेक्शन मिल जाए? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शंस। And In order to find the strength of a magnet, magnetic field, तो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कितनी है किसी की भी, it decides by their number of magnetic lines of force. बताया था ना, जैसे अब ये देखो कम बाल है यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसा है, अरे वीक है, यहाँ ज़्यादा बाल है, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड लाइन ज़्यादा है ना, मतलब मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है। जहाँ स्ट्रेट बॉल है बिल्कुल parallel, it means magnetic field is uniform. So third property क्या आ गई, the density of magnetic field lines. The density of magnetic field lines tells us about the strength of magnetic field. If density of magnetic field lines is more, magnetic field is strong. If lines are away from each other less, then magnetic field is less. And magnetic field lines are parallel and equally spaced for a uniform magnetic field. अगर magnetic field line straight है, equally distant है, parallel है, so it is equal to the uniform magnetic field. And ये longitudinally contract होती हैं, आपने देखा ही है, और साइडवर्ड प्रेशर है, ये रिपल्शन बताता है और ये अट्रैक्शन। तो ये छोटी-मोटी बातें हमने पढ़ ली, लेकिन mainly what we want, mainly we want magnetic dipole moment and how to find magnetic dipole moment of a current carrying loop. तो मैं आपको मा-, एक और आपको प्रॉपर्टी पता होगी शायद, वो जो पहले भी हम पढ़ चुके हैं बहुत बार, कि two magnetic field lines never intersect each other. Two magnetic field lines, they never intersect each other because at the point of intersection we have two directions of magnetic field which is not possible. एक ही पॉइंट पे अगर मैं आपसे बोलूं कि आप यहाँ खड़े हो, यहीं से आप लेफ्ट भी चले जाओ राइट भी चले जाओ, तो आप जाओगे क्या? नहीं। अरे आप जरा सा थोड़ी हो कि आपका आधा हिस्सा कट जाए और एक इधर चला जाए और एक इधर। It is not possible. So two magnetic field lines never intersect, never cross each other, because at the point of intersection there will be two directions of magnetic field which is not possible. Coco जी आपको समझ में आया क्या? ये आया? अरे ये तो वैसे ही महान है इस चीज़ में, तो इसको क्या समझाएं हम, ये तो बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, है ना।
लेकिन हमें इसके ऐसे बनने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, अपने को स्ट्रांग बनाना पड़ेगा। तो आप बनाइए। कार्टून्स फिक्शिशियस होते हैं, लेकिन इनसे हम अच्छी बातें सीख सकते हैं कि कैसे अपने को फिट बनाएं, सब्जियां खाएं, बिकॉज वेजिटेबल से ही इनका नाम आया है। वेजिटा, वेजिटेबल से नाम आया, देखो आप, गोकू ग्रीन से आया है नाम, ग्रीन वेजिटेबल्स, ठीक। So now I am going to give you very very important thing, that is magnetic dipole moment, magnetic dipole moment of a current carrying loop. तो कोई प्रॉब्लम? अरे हाँ गोकू जी, अरे गोकू जी सॉरी यार, गोकू जी ने बहुत अच्छी बात याद दिलाई। उन्होंने कहा कि आपने ये तो बता दिया था कि ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, then what is the direction of magnetic field? अरे मैंने बताया ही नहीं। Direction of magnetic field is from north to south, यानी नहीं से सही, and direction of magnetic dipole moment is from south to north. ये याद रखें आप। इट मीन्स ये बहुत काम आएगा। देखो, direction of magnetic field is from north to south and direction of magnetic dipole is south to north. And also you know very well कि there are two magnetic field, एक होता है क्रॉस और एक होता है dot. Cross means magnetic field perpendicular to the plane of the paper directed downwards, inwards, और डॉट यानी magnetic field perpendicular to the plane of the paper directed outwards. अरे बिंदी, बिंदी कहाँ लगाते हैं? बाहर, तो आउटवर्ड। और क्रॉस कहाँ होता है? अंदर। <laughs> ओके, तो याद रखेंगे अब आप कि मैग्नेटिक फील्ड नहीं से सही एंड सही से नहीं कौन जाता? Magnetic dipole moment. So now we have to find magnetic dipole moment of a current carrying loop. तो मैं एक लूप बनाता हूँ, देखिए, ब्लैक कलर से बना देता हूँ। This is a loop of center O and suppose its area of cross section is A, correct? And it is carrying current I from where to where? अरे इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या बनता है आपको याद है ना? ये देखो, अरे याद नहीं है तो देखो ना, ये एंटी क्लॉकवाइज है। एंटी क्लॉकवाइज घड़ी घूमती है क्या आपकी? घुमाते हो? नहीं, नहीं मतलब नो, नो मतलब N. It means anti clockwise से नहीं बनता है north pole and clockwise south. ये देखो, It means the upper face behaves as a north pole and the lower face behaves as a south pole. नीचे से देखोगे तो साउथ दिखेगा, बिकॉज यहाँ से current अगर ये देखो, अगर यहाँ current ऊपर एंटी क्लॉकवाइज है तो नीचे से क्लॉकवाइज हो जाएगी। And what is the direction of magnetic field? North to south here. And magnetic dipole moment is from where? Magnetic is south to north, so magnetic dipole moment is upward. And we have to find the value of this magnetic dipole moment. तो हमने एक्सपेरिमेंट किया और पता लगाया कि ये क्या होता है। बताता हूँ देखिए आपको। कंसीडर तो मेरी आदत ही है, कहते हैं कंसीडर और लेट physics के गहने हैं, जेवर, इसके बिना physics को मजा नहीं आएगा। Consider a loop of conducting wire having area of cross section, having area of cross section capital A, ठीक है। If I be the current flowing through it, कैसे फ्लो हो रही है वो कोई मैटर नहीं करता, then it acts as a magnetic dipole. देख लो आप, consider a loop of conducting wire having area of cross section A. If I be the current flowing through it, then it acts as a magnetic dipole. Magnetic monopole does not exist. जैसे इलेक्ट्रिक मोनोपोल होता है, पॉजिटिव चार्ज अलग निगेटिव अलग, उनका इलेक्ट्रिक फील्ड भी, पर अगर आप नॉर्थ और साउथ अलग-अलग चाहोगे तो नहीं मिलेगा। एक मैग्नेट को इफ यू कट तो फिर वो नॉर्थ साउथ बन जाए। कितने भी छोटे टुकड़े कर दो, हर छोटा टुकड़ा चिल्ला चिल्ला के कहेगा मैं नॉर्थ साउथ हूँ, मैं नॉर्थ साउथ हूँ, अलग नहीं होगा। यानी magnetic dipole is always there, हमेशा magnetic dipole होगा प्यारे बच्चों। तो इसका magnetic dipole होगा कितना? तो from experiments we found that the magnetic dipole, ये मिटा दूं क्या? ये मिटा देता हूं, चलो। From experiment, from experiments It was found that magnetic dipole moment, book में स्मॉल एम मिलेगा, मैं कैपिटल एम ले रहा हूँ, कि capital M directly proportional to I and directly proportional to A. It means more current, more magnetic dipole moment, अरे more magnetic field, more area of cross section, more magnetic field. तो ये दो चीजें आपके पास आ गई। अब इनको कंबाइन कर लो और M proportional I A and how many turns we have, N turns. भाई लूप जो है कॉइल, उसमें एक ही तो टर्न नहीं होगी, बहुत सारे टर्न्स होंगे, तो एन है, तो एम इक्वल टू हमारा आ जाता है एन आई ए। एक्चुअली ये होता है M equal to K I A and K equal to 1, so M equal to I A, M equal to I A होता है and then M equal to N I A. क्या आ गया आपका एन आई ए। और ये मैं आपको ये भी आपको बता दूं, ये खास चीज है, ये जो एन आई होता है इसे कहते हैं एम्पियर फॉर्म या एम्पियर टर्न्स। क्या कहते हैं इसको? Ampere turns. This N I is ampere turns. And now with the help of this we can easily find the unit of magnetic dipole moment. ऐसा यूनिट निकालता हूँ, देखिए मैं अभी निकाल के बताता हूँ। M equal to N I A. Okay, it means if you have a, अगर आपके पास क्या है, एक magnetic dipole moment of a loop है, current कैरिंग लूप, उसका ये फार्मूला होगा। एक current कैरिंग लूप का magnetic dipole you can find N I A, where N I is ampere turns कहते हैं इसको। और इसकी यूनिट निकालता हूँ मैं, एन की कोई यूनिट होगी क्या? नहीं, नंबर की क्या यूनिट, आई यानी ampere and area means metre square. ये आ गया एम्पियर मीटर स्क्वायर। याद है मैंने बताया भी था आपको, joules per tesla, M into two L. So this is magnetic dipole moment of a current carrying loop. तो आप कहेंगे कि सर ये तो बड़ा हो रहा है, मैं एक्चुअली आज बोर मैग्नेटन भी आपको बताना चाह रहा था, पर ये मेरा 100 वीडियो है और मैं आपको फिर कहूँगा कि प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर करें, जिनको भी इसका फ़ायदा मिलता है। बच्चे जब मुझे अच्छे कमेंट देते हैं कि हमें अच्छा लगा तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। मैं एक न्यूमेरिकल करा देता हूँ और फिर आपको नमस्ते करूँगा कि देखिए, a wire of length L metre carrying current I, carrying current I is bent in the form of a circle. Find its magnetic moment. क्या निकालना है बच्चों? हमें इसका मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है। ओके, बहुत इजी है, आप खुश भी हो गए होगे। आपको समझ में आ रहा है कोको? हाँ आ रहा है इसको। So we know very well magnetic dipole moment is NIA. Is it okay? ये फार्मूला है। अब इसके हिसाब से बाकी चीज़ें लिख लो पहले। देखो एन कितना है, एन वन है, वन टर्न, आई, आई तो आई है, और ए क्या है, pi r square, but r we don't have, r नहीं है, पर एक चीज है, वायर की लेंथ एल है and length of a circle is 2 pi r. It means 2 pi r equal to L, so r equal to L upon 2 pi. अरे वाह, निकल गया। अब करना क्या है, बस फार्मूला लगाओ और कर दो इसको। थोड़ा पेन कर दिया था मैंने। So we know m equal to N I A, so m equal to 1 into I and area is pi r square, so I into pi and what is r, L upon 2 pi, so L square upon 4 pi square. ये डायरेक्ट कर सकता हूँ, इतना तो आता होगा आपको। Pi pi pi, so it is I L square upon 4 pi ampere metre square. ये लिखना बहुत ज़रूरी है बच्चों। देखिए m equal to N I है, एन की वैल्यू, आई की value, A pi r square, R हमारे पास था, ये हमने रख दिया। तो मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। और फिर आपसे मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आप लोगों को, आपके माता-पिता को, आपके रिलेटिव्स, आपके फ्रेंड्स, अपने सारे प्यारे बच्चों, अपने प्रिंसिपल फादर पायस, फादर डिमेलो जो हमारे पास थे, फादर मोहन, फादर पीटर, सारी sisters and all the staff of Saint Arnold. So thank you very much. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। Thank you very much. खुश रहो बच्चों, अच्छे टेस्ट दो, अच्छी एग्जाम्स दो। Thank you, all the best.